अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ स्पेशल chicken recipe जो बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने वन के जी चिकन लिया है, जिसको अच्छे से वॉश करके लहसुन अदरक का पेस्ट लगाकर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब हम एक पैन में तीन बड़े चम्मच ऑयल को गर्म करेंगे और एक बारीक कटा हुआ प्याज गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। गाइस, मेरी हमेशा यही कोशिश रहती है मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और इजी बनने वाली रेसिपी लेकर आऊँ। आप इस रेसिपी को दावत पर बनाएं या मेहमानों के लिए, ये सबको बहुत ही पसंद आने वाली है। जैसे ही प्याज ब्राउन हो जाएं इनको निकाल लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कुछ खड़े मसाले जैसे लौंग, काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, तीन से चार छोटी इलायची और दालचीनी। एक मिनट इनको फ्राई करने के बाद इसमें डाल देंगे चिकन। इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच नमक। हल्दी से चिकन का कलर बहुत ही अच्छा आएगा और नमक से चिकन अंदर से फीका नहीं निकलेगा। आठ से दस मिनट तक चिकन को फ्राई करेंगे, जिससे चिकन सॉफ्ट हो जाएगा। दस मिनट फ्राई करने के बाद चिकन को निकाल लेंगे। अब उसी ऑयल में मसाले को भुनेंगे। हाफ के जी प्याज को मैंने ग्राइंड करके पेस्ट बना लिया है और इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और ऑयल में डालकर मसाले को भून लेंगे। तो गाइस, मसाले की भुनाई बहुत ही अच्छे से होनी चाहिए, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो गाइस, ये chicken recipe आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I am sure ये आपको बहुत ही पसंद आने वाली है और आप मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। तो देखिए मसाला अच्छे से भुन रहा है। अब इसमें डाल दूँगी दो टमाटर जिनको मैंने ग्राइंड करके पेस्ट बना लिया है। इसको डालकर भी हम इसको अच्छे से भून लेंगे। अब इसको हम ढक्कन लगा देंगे और बीच-बीच में चम्मच ज़रूर चलाते रहें, जिससे मसाला नीचे से जले नहीं। जब तक मसाला भुन रहा है तब तक हम ये पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक जार ले लिया है, उसमें मैंने ये गोल्डन किए हुए प्याज डाल दिए हैं, थोड़े भुने चने डालेंगे और एक चम्मच पोस्त थोड़ा पानी डालकर इसको ग्राइंड करके पेस्ट तैयार कर लेंगे। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो गाइस, मसाला ऑलमोस्ट भुन गया था, पर अभी जैसे हमने ये पेस्ट इसमें डाला है, अभी इसको पाँच मिनट तक और भून लेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक्कन लगा देंगे। तो देखिए मसाला बहुत ही अच्छे से भुन रहा है।
देखें, इसमें तेल भी दिखने लगा है और ये परफेक्ट भुनाई की पहचान है। अब जैसे ही मसाला भुन गया है, हम इसमें ये फ्राई किया हुआ चिकन डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चार से पाँच मिनट तक इसको भी भून लेंगे। आप मेरे बताए हुए टिप्स को फॉलो कीजिएगा, आपकी स्पेशल चिकन रेसिपी बहुत ही डिलीशियस बनके तैयार होगी। अब जैसे ही पाँच मिनट इसको भूनने के बाद हम इसमें थोड़ा पानी डालकर इसको मिक्स कर लेंगे और करीब 10 से 15 मिनट तक इसको ढक्कन लगाकर पका लेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। पंद्रह मिनट के बाद हम चिकन को चेक कर लेंगे तो देखिए ये ऑलमोस्ट कुक हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ। तो हमारी स्पेशल चिकन रेसिपी बनके हो गई है बिल्कुल तैयार। इसको आप सर्व कीजिए नान के साथ, चावल के साथ, ये बहुत ही अच्छी लगती है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।